हेलो, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो में मैं बना रही हूँ आलू गोभी। तो यहाँ पर देखिए, एक प्याज है, लहसुन और यहाँ पर मेथी है, कसूरी मेथी और धनिया और आलू गोभी है जो मैंने काट कर अच्छे तरीके से साफ़ कर ली है, गोभी और आलू। तो यहाँ पर मैंने गैस ऑन करके कढ़ाई में तेल रखा है, सरसों का तेल है ये। इसमें मैंने जीरा और लहसुन है जो ये बारीक करके काट लिया था, ये डाल दिया इसमें। इसे अच्छे से पका लेंगे और साथ ही प्याज डाल देंगे। यहाँ पर प्याज भी डाल दिया है मैंने और इन्हें बिल्कुल अच्छी तरीके से पका लेंगे तीन से चार मिनट के लिए। तो यहाँ पर एक किलो गोभी है और दो आलू काटे हैं मैंने, जो कि मैंने गर्म पानी से अच्छे से साफ़ कर लिया गोभी। और यहाँ पर प्याज पक चुके हैं, इसमें मैं मसाले ऐड कर रही हूँ। हल्दी डाला है मैंने आधा टीस्पून और नमक डाला है स्वाद के रिकॉर्डिंग। यहाँ पर मिर्च पाउडर डाला है मैंने आधा टीस्पून और यहाँ पर धनिया पाउडर भी आधा टीस्पून डाला है और इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मेथी है जो अपने हाथों से क्रश करके वो डाल दी है। आलू गोभी की सब्जी में मैंने मेथी है जो इसी का मेन पार्ट है, ये आप इस तरीके से ज़रूर मेथी सूखी होती है वो डालकर बनाइए और फिर देखिए गोभी कितनी मस्त बनती है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है ताकि सूखे मसाले जले ना, अच्छी तरीके से पक जाएं। आप चाहे तो इसमें टमाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने टमाटर है जो वो नहीं डाला है। प्याज और लहसुन है जो मैंने बेसिक मसाले जो हर रोज़ की सब्ज़ी में डालते हैं वही डाले हैं, इसमें ज़्यादा मसाले भी नहीं डाले। और मसाले हमारे पक चुके हैं और इसमें आलू और ये गोभी है जो ये डाल दी है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर पानी है जो वो ऐड कर दिया है मैंने इसमें, आधी गिलासी होगी छोटी, आधा कप बोलते हैं जिसे, उससे भी कम ही होगा। ये देखिए इसमें नज़र भी नहीं आ रहा पानी, इतना डाला था मैंने। और अब इसमें पानी नहीं डालना है, ऐसे ये फूल गोभी है जो एकदम फूल बनेगी। अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लिया मैंने और इसे अब ढक कर रख देते हैं। ये देखिए दस मिनट में सब्जी है जो बनकर तैयार हो जाती है। और ये देखिए दस मिनट बाद है जो सब्जी हमारी एकदम से तैयार है। और मैंने इसमें धनिया की पत्ती डाल दी थी। छोटा सा वीडियो है, पसंद आता है लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद, मिलते हैं अच्छी सी वीडियो के साथ अगली।